नया आईबियन सेटन होसला है इस पर लिखा हुआ था कि केच्रिवाल राज में मांगी थी पेंशन मिली टेंशन ये सब ही लोग एंसेडी आफिस के बाहर विरोत प्रदर्शन कर रहे थे गोर तलब है कि प्रदर्शन में जनाधार खोच के कॉंग्रेस एक बार फिर अपनी साख बनाने की कोशिश में जुटी हुई है पेंशन धारकों के मुद्देक उठाते हुए कॉंग्रेस ने ये विरोत प्रदर्शन किया तो चलिए अब आपको सुनाते हैं कि दिल्ली प्रदेश कॉंग्रेस अध्याक्ष अजय माकन का क्या कहना है बारा जोन्स पे कॉर्परेशन पे हम धरने कर रहे हैं और बारा के बारा जोन्स के ओपर हमारी मांग ये है कि कॉर्परेशन की जो वित्या हालत है उसको सुधारा जाए आज यहाँ पे तंखा देने को नहीं है पेंशन जो ओल्ड एज और विकलांग लोगों को कॉर्परेशन से मिलती थी वो पेंशन मिलनी बंद हो गई है यही नहीं हमारी डेवलप्मेंट के काम हमारे सारे रूप गए है तो जब कॉर्परेशन को अपनी तंखा देने के लिए नहीं है तो डेवलोप्मेंट का काम कैसे होगा तो इन सब मांगों को लेकर के हम लोगों ने या कॉंग्रेस ने सड़क पर उत्रे है और मौकिम और मजूद हमारी संबाता रवी सिंग ने सब पूरे विरोध प्रदेशन का जायसा लिया MCD कर्मचारियों के वेतन का मामला भले ही सुलच चुका हो लेकिन यहाँ पर कॉंग्रेस के तमाम जो कार करता है वो लाचपत नगर में पुर्धान मंतरी नरेंद्र मोधी और मुख्यमंतरी अर्विंद के जिवाल का पुतला फूग रहे हैं और अपना रोश प्रकट कर रहे हैं जिसमें कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता आजे माकन और इसके लमा पीसी चा को भी मौझूद है इन लोगों का कहना है कि इन ठड़ी में जिस तरीके से बीजेपी का शासन है बीजेपी वहाँ पर कर्मचारियों को कई महिने से बेतन नहीं दे पारी थी इसके लमा तमाम लोगों के जो पेंशन रुकोई हुए हैं अभी तक पेंशन नहीं मिल पारे हैं और दूसरी तरफ है जब से आम आदमी पार्टी की दिल्ली में सरकार आई है अर्विन केजरिवाल के नेतरुत में तब से तमाम जो कारिये हैं गो रुक चुके हैं गरीबों की सुन्वाई नहीं हो रही है तो यहाँ पर यह लाशपत नगर में में रोड पर आप देख सकते हैं कि पुतला फुका जा रहा है मुख्यमंत्री और प्रधान मंत्री का और कॉंग्रसी जो नेता है कॉंग्रसी कार करता है वो अपना विरोध चता रहे हैं, रोश परकट रहे हैं, कर रहे हैं और कहिन कहीं एक कोशिश है क्योंकि अगले आने वाले दिनों में, सालों में MCD के चुनाओं होने वाले हैं अब से ही जो कॉंग्रस है, वो तैयारियों में जुट गई है MCD चुनाओं को लेकर कैमरा परसन नेहा के साथ, रवीस, दिल्ली, IBN 7